तुलसी को छूने से पहले जरूरी है कुछ नियम और बातों का ध्यान रखना, आप भी जान लीजिए। ऐसी बहुत सी बाते हैं जिन्हें तुलसी की देखरेक के समय ध्यान रखना आवश्यक है। पौधों से जुड़े वास्तु टिप्स में भी ये सुझाव मिलते हैं। अनेक भारतिय घरों में तुलसी का पौधा देखा जा सकता है। तुलसी के पौधे की धार्मिक मान्यता भी है और आयुरवेद में भी इस पौधे को खास माना जाता है। वहीं। तुलसी को तुलसी माता भी कहा जाता है। धार्मिक मान्यताओं की बात करें तो ऐसे कुछ नियम है जिन्हें तुलसी की देखरेक में बेहत ध्यान रखा जाता है। खासकर तुलसी चुने से पहले इन बातों का ख्याल रखना जरूरी होता है जानिये कौन से है ये नियम तुलसी चुने से पहले ध्यान रखने वाली बाते सर्यास्त के बाद आमतोर पर पौधों को रात के समय पानी देने या उनकी पत्तिया तोड़ने से परहेच करे की सलाह दी जाती है वही मान्यताओं के अनुसार यह माना जाता है कि शाम को सुर्यस्त के बाद तुलसी नहीं छूनी चाहिए गंदे हाथ तुलसी के पौधे को गंदे हाथों से चूने से परहेच करना चाहिए हाथों को धोने के बाद ही तुलसी का पौधा चूना चाहिए अगर आप तुलसी की पूजा, तुलसी पूजा करने जा रहे हैं तो नहाने के बाद ही पूजा करें बिना पूजा कि ये तुलसी की पूजा नहीं करनी चाहिए तुलसी को लाने का दिन अगर आप तुलसी खरीदने जा रहे हैं तो दिन का ख्याल भी रखे गुरुवार का दिन तुलसी को खरीदने का सबसे अच्छा माना जाता है गुरुवार के दिन भगवान विश्नु की पूजा की जाती है माना जाता है कि तुलसी भगवान विश्नु की प्रिय होती है इसलिए गुरुवार के दिन तुलसी लाना शुब होता है किस पर ना चड़ाएं तुलसी ऐसी मान्यता है कि तोलसी की पत्तिया भगवान शिव और गनपती बप्पा पर नहीं चड़ानी चाहिए हालां कि तोलसी के पत्ते भगवान विश्नु और मा लक्षमी पर अर्पित किये जा सकते हैं कैसे लगाए तोलसी का पौधा तोलसी के पौधे को प्लास्टिक के गमले में लगाने की सलाह नहीं दी जाती है वास्तु के अनुसार भी मिट्टी के गमले में ही तोलसी का पौधा लगाना चाहिए इस गमली पर हल्दी और नीम्बू के मिश्रन से श्री कृष्णा लिखना बेहत शुग माना जाता है